इसका दूसरा नियम, इसका दूसरा नियम है, जब त के बाद ज या झ हो तो त किसमें बदल जाएगा? ज में परिवर्तित हो जाएगा। जैसे सत धन जन, ठीक है? तो त के बाद ज आया तो त किसमें बदला? आधा ज में, सज्जन। ग, इसका नियम देखिए, जब त के बाद ड या ठ हो तो त ने किसमें बदल जाना है? आधा ट में परिवर्तित हो जाता है। जैसे वृहत धन टीका, वृहत, त के बाद ट आया, ठीक है? तो इसने किसमें बदल जाना है? त ने आधा ट में, तो क्या हुआ? बृहत्तिका, ये ट आधा हो गया यहाँ पे, ठीक। घ देखो, जब त के बाद ल हो तो त ल में बदल जाएगा, आधा ल में, ठीक है, आधा ल में परिवर्तित हो जाएगा। जैसे तत् धन लीन, तो त किसमें बदला? आधा ल में, तो क्या हो गया? तल्लीन। एक और नियम देखिए इसके, त के बाद ह हो तो त द में और ह ध में परिवर्तित हो जाता है, दोनों में परिवर्तन होता है। त ने द में बदलना है और ह ने ध में परिवर्तित हो जाता है। जैसे उत धन हार, तो त किसमें बदल गया? द में, उद्धार। उत धन हृत, तो त ने किसमें बदल जाना है? जब ह आया तो ह ने किसमें बदलना है? ध में, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? उद्धृत, ठीक है। अब देखिए चौथा नियम, छ संबंधी नियम। ये सारे त संबंधी नियम थे जो ऊपर हमने देखे, ये सारे किसके नियम थे? त के, ठीक है। व्यंजन संधि में त का क्या परिवर्तन होता है। अब देखिए चौथा नियम, छ में क्या परिवर्तन होता है। किसी स्वर के बाद छ आ जाए तो छ पहले च हो जाता है, ठीक है। छ किसमें बदल जाता है? च में। जैसे स्वधन छंद, तो क्या हो गया? स्वच्छंद, समझ गए। तो छ से पहले क्या आ गया? आधा च आ गया। वैसे ही देखिए वी धन छेद, तो छ से पहले क्या आना है? आधा च आना है, तो क्या आ गया? विच्छेद, ठीक है। तो जैसे ही किसी भी स्वर के बाद छ आए तो छ से पहले क्या आना है? आधा च आ जाता है, ठीक है। अब पांचवा नियम है म संबंधी नियम। इसका पहला नियम है, यदि म के बाद क से म तक कोई भी व्यंजन आ जाए, क से लेके म तक जितने भी स्पर्श व्यंजन है उनमें से कोई भी अगर आता है तो क्या होना है उस समय? उस व्यंजन वर्ग के पांचवें वर्ण के रूप में बदल जाएगा। तो वो व्यंजन किसके? उसके पांचवें वर्ण। जैसे क का पांचवा क्या हो जाएगा? क ख ग घ ग, च छ ज झ न, ठीक है, समझ रहे हो? पांचवें वर्ण में बदल जाता है। और क्या यह अब अनुस्वार के रूप में लिखा जाता है। अनुस्वार जानते हो? ऊपर जो बिंदी लगती है, ठीक है।
जैसे सम धन गति तो क्या हो गया? संगति। ऊपर बिंदी दिख रही है, ठीक है, किसमें बदल गया? अनुस्वार में बदल गया। सम धन तोष तो क्या हो जाएगा? संतोष, ठीक। दूसरा नियम है इसका, यदि म के बाद य, र, ल, व, श, स स, ह आए तो म सदैव अनुस्वार, ठीक है। पहला वाला क्या था? हमेशा किसमें बदला था? अनुस्वार में। पहला वाला भी और दूसरा वाला भी हमेशा किसमें बदल जाएगा? अनुस्वार में बदल जाएगा। जैसे सम धन योग तो क्या हो जाएगा? संयोग, ऊपर बिंदी लगी है। सम धन सार, संसार। अब ये वीडियोस देखने के बाद आप लोग व्यंजन संधि समझ चुके होंगे। इससे संबंधित आपको कुछ प्रश्न दिए जाएंगे जो आपको अपनी अभ्यास पुस्तिका, अपनी जो अभ्यास वो है, कॉपी है, उसमें आप लोग करेंगे।